Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. आज मैं आपके सामने एक ऐसा टॉपिक लेके आया हूँ जो एग्जाम में आप देखते हैं हर बार एक क्वेश्चन आता है और आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार ये टॉपिक के एक साथ लेक्चर, एक कंप्लीट लेक्चर कहाँ पर मिलेगा। तो वही लेक्चर मैं आपके सामने लेके आया हूँ, that is census of India. तो पूरा census of india के बारे में मैं हिस्ट्री से लेके प्रेजेंट census तक सब चीज़ें डिस्कस करूंगा। इस लेक्चर को देखने के बाद आपको दो से four, two to four marks exam में प्लस ही मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस लेक्चर को। बट स्टार्ट करने से पहले एक बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं मैं। मेरे जितने भी कोर्सेज हैं वो सब रिपब्लिक डे की में सेल में चल रहे हैं, ऑफर में चल रहे हैं। करना क्या है, एप्लीकेशन दिया हुआ है, नाम दिया हुआ है Dewashish क्लासेस, लिंक भी मेंशन है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तुरंत ऐप को डाउनलोड करो और कोड जो है that is Republic 30, इस कोड को लगाओ और सारे कोर्सेज को ऑफ करके अभी परचेज कर लो। बहुत कम दिन बचे हैं, याद रखिएगा लास्ट डे जो है वो थर्टी फर्स्ट जैन है, ठीक है। तो जल्दी से जल्दी इस कोड को यूज़ करो क्योंकि इसमें लिमिटेड यूजर्स ही यूज़ कर सकते हैं, तो जल्दी से यूज़ कर लो इससे पहले कि लेट हो जाए, क्योंकि वहाँ पर मेरे सारे कोर्सेज आपको अवेलेबल हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं census of india को डिस्कशन करने के लिए। ओके, सबसे पहले मैं अगर census की बात करूँ तो पहला क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा कि भाई who is known as father of Indian census. सबसे सिंपल सा क्वेश्चन आएगा और ये क्वेश्चन आपको हो सकता है ना बने। इसका करेक्ट आंसर याद रखिएगा that is Henry Walter है। तो इसको सबसे पहले नोट डाउन कर लो अपने कॉपी में क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, that is Henry Walter, ठीक है। सेकंड पॉइंट अगर मैं आपसे बात करूं तो जो census की हम बात करते हैं, india में सबसे पहला census जब india आज़ाद भी नहीं हुआ था, इंडिपेंडेंट नहीं हुआ था, उस टाइम पे 1872 पे, उस टाइम पे वॉइसरॉय थे लॉर्ड मेयो, उनके टाइम पर कंडक्ट किया गया था। बट ये कंप्लीट census नहीं था, मतलब एक सिंक्रोनाइज मैनर में इस census को कंडक्ट नहीं किया गया था। फर्स्ट टाइम सिंक्रोनाइज मैनर में और कंप्लीट census हुआ था 1881 में, और उस टाइम पर वॉइसरॉय थे लॉर्ड रिपन, रिमेंबर, ठीक है। और इसके बाद आप देखेंगे 1881 से हर 10 साल में, हर एवरी 10 इयर्स census कंडक्ट होते हैं। ओके, आगे अगर बात करें, एक क्वेश्चन बहुत आता है कि census जो है वो कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आता है गवर्नमेंट ऑफ india में। अगर मैं बात करूं तो यार कि नोडल मिनिस्ट्री जो census of india की है वो है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, तो इसको जरूर नोट डाउन कर लो आप, बड़ा इंपॉर्टेंट है। फिर अगला क्वेश्चन आता है यार कि हमने सुना है स्टेट लिस्ट होती है, यूनियन लिस्ट होती है, कंकरेंट लिस्ट होती है, ये census किसका सब्जेक्ट है, किसका काम है census कंडक्ट कराना, तो इसका करेक्ट आंसर है यूनियन लिस्ट, मतलब यूनियन गवर्नमेंट का काम है और अंडर आर्टिकल 246 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में ये चीज मेंशन है। एक बड़ा इंपॉर्टेंट इंटरव्यूज में पूछा जाता है कि जो census की इंफॉर्मेशन रहती है, याद रखिएगा जो भी कंडक्ट किया जाता है Population Census में जो भी इंफॉर्मेशन आती है वो इतनी कॉन्फिडेंशियल होती है, तो याद रखिएगा कि it is not even accessible to the court of law, मतलब कोर्ट भी इसको एसेसिबल नहीं कर सकता है, ठीक है। तो बड़ी ही कॉन्फिडेंशियल जो इंफॉर्मेशन होती है वो रखी जाती है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि पहला census जब देश आज़ाद हुआ तब कब हुआ। हर 10 साल में होता है, मैंने आपको बताया 1951 में, याद रखिएगा फर्स्ट इंडिपेंडेंट census हुआ, ठीक है। और एक एक्ट पास कर दिया था गवर्नमेंट ने ऑलरेडी पहले ही, that is census of India act 1948। उस एक्ट के अंदर census को कंडक्ट किया गया था। तो कभी-कभी ये पूछा जाता है कि census of india एक्ट किस ईयर में पास किया गया था, तो आंसर है 1948। अब देखिए लेटेस्ट census अगर मैं आपसे पूछूं कब हुआ है, तो इसका करेक्ट आंसर है 2011।
और 2011 अगर हम 1872 को पहला Census मान रहे हैं, जो मैंने आपको बताया कंप्लीट नहीं था बट फर्स्ट Census 1872 में हुआ था, उसके अकॉर्डिंग 2011 जो है वो फिफ्टींथ Census है india का, रिमेंबर। और इंडिपेंडेंट india के बाद जब देश आजाद हुआ उसके अकॉर्डिंग ये सेवेंथ Census है 2011 का। अब आप बोलेंगे हर 10 साल में होता है तो 2021 का Census क्यों नहीं हुआ? Because of Covid ये अभी पोस्टपोन हो गया है, इसलिए अभी वो उसके डाटा अवेलेबल नहीं है। तो लेटेस्ट जिसके डाटा अवेलेबल है मैं उसी का पेपर, उसी का टॉपिक डिस्कस कर रहा हूँ, that is 2011 Census, ठीक है। अभी 2011 का जो Census हुआ इसमें एक और एक और चीज कंडक्ट की गई, that is socio economic caste census भी इसके साथ हुआ। आप कहेंगे ये क्या है? देखिए एक्चुअली क्या हुआ, ये जो Census है that is socio economic caste census, ये 1931 में हुआ था। उसके बाद इतने सालों बाद 2011 में इसको कंडक्ट किया गया। आप कहेंगे इसका मतलब क्या है, क्यों ये Census को छोड़ के इसको भी कंडक्ट किया गया साथ में? एक्चुअली इससे क्या होता है कि हम ये पता लगा लेते हैं कि लोगों का इकोनॉमिक स्टेटस पता चल सकता है हमको इससे, ठीक है। दूसरा, हमको लोगों की कास्ट, स्पेसिफिक कास्ट पता चल सकती है। अब इससे होगा क्या, जो गवर्नमेंट की स्कीम्स होती है पर्टिकुलर शेड्यूल कास्ट के लिए हो सकती है, शेड्यूल ट्राइब के लिए हो सकती है, वीकर सेक्शन ऑफ द सोसाइटी के लिए हो सकती है। तो अगर आपके पास ये डाटा अवेलेबल होगा तो आप ईजिली अपनी जो बेनिफिशियरी स्कीम्स है वो ईजिली आइडेंटिफाई कर लेंगे, ये बेनिफिशियरीज हैं, इनको ये स्कीम्स प्रोवाइड करना है। तो इसमें ये आपको हेल्प करता है। प्लस इसका डाटा भी ईजिली एसेसिबल है गवर्नमेंट डिपार्टमेंट द्वारा, ठीक है। ऐसा नहीं कि Census का डाटा आप देख रहे हैं कोर्ट ऑफ लॉ भी एसेसिबल नहीं कर पाता है, बट इसका आप इजीली जो है गवर्नमेंट यूज कर सकती है, ठीक है। तो इसीलिए सोशो इकोनॉमिक कास्ट Census जो 2011 में कंडक्ट हुआ, और जबकि पहली बार 1931 में हुआ था, उसके बाद अब कंडक्ट किया गया था, तो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब देखिए Census अगर मैं बात करूं तो Census को कंडक्ट कराने वाले हमेशा हम देखेंगे कि रजिस्ट्रार जनरल होंगे, और जिनको हम Census कमिश्नर ऑफ कमिश्नर भी कहते हैं। तो इंडिपेंडेंट india के पहले फर्स्ट रजिस्ट्रार जनरल जिसको आप Census कमिश्नर कहते हैं, उनका नाम क्या था? उनका था M W M Yeats, remember M W M Yeats. But ये फॉरेनर नाम लग रहा है, इंडियन कोई तो पहला इंडियन रजिस्ट्रार जनरल और census commissioner of India independent India कौन थे? तो उनका नाम याद रखिए आर ए गोपाला स्वामी, रिमेंबर। तो दोनों क्वेश्चन एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। अब हम अभी डिस्कस करते हैं अभी के Census के बारे में, दैट इज 2011 का Census, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले ये जो Census अभी लेटेस्ट वाला है, इसका स्लोगन क्या था, याद रखना आपको। स्लोगन था आर Census आर फ्यूचर। इसका मैस्कॉट क्या था, देखिए यहाँ पे एक वुमेन आपको दिख रही होंगी, तो women, that is women enumerator जो थी वो याद रखिएगा, जो Census को कंडक्ट कराती है एक तरीके से देखा जाए तो वो जो थी, वो इस बार की मैस्कॉट थी 2011 वाले Census की। और रजिस्ट्रार जनरल जिसको आप Census कमिश्नर कह रहे हैं 2011 का, वो कौन थे? सी एम चंद्रमौली। तो C M, C M chief minister के नाम से आप याद कर सकते हैं, सी एम चंद्रमौली इसके रजिस्ट्रार जनरल थे। अगर मैं Census की बात करूं उससे पहले आपको पता होना चाहिए वर्ल्ड की टोटल पॉपुलेशन में से india की पॉपुलेशन जो है वो 17.5% वर्ल्ड पॉपुलेशन india में रहती है, ठीक है। मैं 2011 के अकॉर्डिंग बता रहा हूं, अभी तो डाटा बढ़ चुका है, ठीक है। और उस टाइम पे 2011 के अकॉर्डिंग india की पॉपुलेशन थी 121 करोड़ अप्रॉक्सीमेटली, आप देख सकते हैं, ठीक है। और आज की डेट में पॉपुलेशन ये भी इंक्रीज हो गई है।
और india में, india का अगर एरिया की मैं बात करूं वर्ल्ड के कंपेयर में तो 2.5% वर्ल्ड का जो एरिया है वो india है। तो ये पॉइंट आपको याद रखने हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, census से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। सबसे पहले india में अगर देखा है तो अर्बन पॉपुलेशन कितने परसेंट है, वो अप्रॉक्सीमेटली याद रखिएगा 31.36%। और रूरल पॉपुलेशन अगर आपसे पूछे तो आंसर है 68.84%। तो रूरल अर्बन पॉपुलेशन आपको पता होना चाहिए। सबसे ज्यादा अर्बन पॉपुलेशन किस स्टेट में है, तो आंसर है महाराष्ट्र। और सबसे ज्यादा रूरल पॉपुलेशन किस स्टेट में है, तो आंसर है उत्तर प्रदेश। तो याद रखिएगा सबसे ज्यादा अर्बन और रूरल पॉपुलेशन भी आपको पता होना चाहिए किस स्टेट में अवेलेबल है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। india में आपने देखा होगा बहुत सारे ट्राइबल ग्रुप्स हैं, बहुत सारे शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं, वो सबसे बड़ा ट्राइबल ग्रुप कौन सा है, तो याद रखिएगा Census 2011 के अकॉर्डिंग भील जो है सबसे बड़ा ट्राइबल ग्रुप है। अराउंड याद रखिए 37.7% जो पॉपुलेशन है एसटी पॉपुलेशन वो भील की है। तो भील सबसे बड़ी ट्राइब है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। 2011 Census के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा हम कौन सी लैंग्वेज बोलते हैं, करेक्ट आंसर है हिंदी। अराउंड आप देखेंगे 42 टू 45% जो है वो हिंदी बोली जाती है। बट ये क्वेश्चन तो आसान हो गया, but second largest spoken language कौन सी है, ये आप कंफ्यूज हो सकते हैं। इसका करेक्ट आंसर है बंगाली, याद रखिएगा। तो सेकंड लार्जेस्ट स्पोकन लैंग्वेज लोग बहुत जल्दी नहीं बता पाते हैं, उसका करेक्ट आंसर बंगाली है, ठीक है। आगे अगर बात करें at present child sex ratio की बात करें, दैट इज पर थाउजेंड, हम जीरो टू सिक्स ईयर से पर थाउजेंड में कैलकुलेट करते हैं इसको। जीरो टू सिक्स ईयर में चाइल्ड सेक्स रेशियो india का जो है वो 919 है, रिमेंबर। और सबसे ज़्यादा चाइल्ड सेक्स रेशियो किस स्टेट का है, 972, वो है अरुणाचल प्रदेश का। और सबसे कम लोएस्ट चाइल्ड सेक्स रेशियो है हरियाणा का, दैट इज 834 पर थाउजेंड मेल्स, रिमेंबर। तो सबसे कम हरियाणा का, सबसे ज़्यादा अरुणाचल प्रदेश का चाइल्ड सेक्स रेशियो, ठीक है। आगे बात करते हैं, एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है, दैट इज इकोनॉमिक census. सबसे पहला इकोनॉमिक Census कब कंडक्ट किया गया, ये क्वेश्चन आएगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। इसका आंसर है 1977। अभी तक छह बार, sorry seven times economic census conduct किया जा चुका है। सिक्स टाइम्स मैंने यहाँ मेंशन कर रखा है। सेवेंथ टाइम जो है वो 2019 में कंडक्ट किया गया। तो लेटेस्ट सेवेंथ इकोनॉमिक Census है that is conducted in 2019, remember. तो सात बार इकोनॉमिक Census भी कंडक्ट किया जा चुका है, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। Uh, सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन अगर मैं पूछूं किस डिस्ट्रिक्ट में है अकॉर्डिंग टू 2011 Census, तो महाराष्ट्र का एक डिस्ट्रिक्ट है थाने, जिसकी पॉपुलेशन जो है 1.1 करोड़ है, सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन। जब से सबसे कम पॉपुलेशन अगर मैं पूछूं किस डिस्ट्रिक्ट की है 2011 Census के अकॉर्डिंग, तो अरुणाचल प्रदेश में दिबांग वैली है, उसकी याद रखिएगा दैट इज अराउंड 7948 ही सिर्फ पॉपुलेशन है। तो ये पॉइंट्स आपसे पूछे आते हैं एग्जाम में। चलिए आगे बढ़ते हैं। india की पॉपुलेशन मैंने आपको बताई, बट सबसे बड़ा स्टेट जिसकी सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है कोई आपसे पूछे तो उसका आंसर है उत्तर प्रदेश। और सबसे कम पॉपुलेशन अगर कोई पूछे स्टेट की किसकी है तो आंसर है सिक्किम, ठीक है। अब मैं आपसे पूछूं कोई यूनियन टेरिटरी बताओ जिसकी सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है, तो आंसर है दिल्ली। और पूछूं ऐसे यूनियन टेरिटरी जिसकी सबसे कम पॉपुलेशन है तो आंसर है लक्षद्वीप। तो ये चारों पॉइंट आपको याद रखने हैं क्योंकि एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं डिकेडल ग्रोथ रेट की। डिकेडल ग्रोथ रेट मतलब जैसे 2011 की Census की हम बात कर रहे हैं उससे पहले 2001 में census हुआ था। तो इस 10 साल में, इस 10 साल के डिकेड में रिमेंबर ग्रोथ रेट कितनी थी india की, मतलब कितनी पॉपुलेशन इंक्रीज हुई, तो वो थी 17.64%। मतलब india की जो भी पॉपुलेशन रही होगी उसमें 17.64% india की पॉपुलेशन इंक्रीज हुई, ठीक है। जबकि 2001 में अगर देखें तो decadal growth was 21.15%, but अभी देखिए डिकेडल ग्रोथ क्या हुई है, कम हुई है। कितनी हुई है, 17.64%, ठीक है। अब डिकेडल ग्रोथ की मैं बात करूं तो कौन सा स्टेट है इसकी सबसे ज्यादा डिकेडल ग्रोथ हुई है, मतलब 2001 के अकॉर्डिंग सबसे ज्यादा पॉपुलेशन उसकी इंक्रीज हुई है, तो आंसर है मेघालय, दैट इज 27.9%। और सबसे कम डिकेडल ग्रोथ किस स्टेट की है, तो आंसर नागालैंड, नेगेटिव में है पॉइंट माइनस पॉइंट सिक्स परसेंट, ठीक है। अब किस यूनिट, यूनियन टेरिटरी की सबसे ज्यादा डिकेडल ग्रोथ रेट है, तो answer Dadra Nagar Haveli, that is 55.5% approximately. और सबसे कम यूनियन टेरिटरीज की डिकेडल ग्रोथ है तो वो है Lakshadweep, minus point, minus six point three percent, ठीक है। तो ये आपको याद रखने हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं india की पॉपुलेशन डेंसिटी की, तो वो है 382 पर स्क्वायर किलोमीटर, रिमेंबर, ठीक है। सबसे ज्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी किस स्टेट की है, बिहार की है। सबसे कम पॉपुलेशन डेंसिटी किसकी है, दैट इज अरुणाचल प्रदेश की है। स्टेट वाइज मैं आपसे पूछूं, यूनियन टेरिटरी में अगर मैं पूछूं तो सबसे ज्यादा डेंसिटी किस यूनियन टेरिटरी की है, दिल्ली की है। और सबसे कम यूनियन टेरिटरी किस, अ, अ, याद रखिएगा, अ, यूनियन टेरिटरी में किसकी सबसे कम डेंसिटी है, तो आंसर है अंडमान एंड निकोबार। तो ये चारों पॉइंट आपको याद रखने हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सेक्स रेशियो की बात करते हैं। india का सेक्स रेशियो कितना है, india का सेक्स रेशियो है 940, remember. So this is also very important कि सेक्स रेशियो है 940। ओके, अब आपसे पूछे किस स्टेट का सबसे ज्यादा सेक्स रेशियो है, तो आंसर है केरल 1084। सबसे कम सेक्स रेशियो किसका है, हरियाणा 879, ठीक है। अब आपसे पूछे किस यूनियन टेरिटरी का सबसे ज्यादा सेक्स रेशियो है, तो आंसर है पुदुचेरी 1037। और सबसे कम सेक्स रेशियो किस यूनियन टेरिटरी का है, तो आंसर है Daman and Diu, that is 618। तो रिमेंबर ये चारों पॉइंट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाएगा आपसे 2011 के अकॉर्डिंग कितना डाटा ऐसा पूछा जाएगा, ठीक है। लिटरेसी की बात करें तो india की लिटरेसी 74% अप्रॉक्सीमेटली है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा अगर देखा है किसकी लिटरेट ज़्यादा है तो मेल ज़्यादा लिटरेट है, अराउंड 82.14% मेल लिटरेट है और फीमेल जो है वो 65.46% ही है, ठीक है। अगर मैं लिटरेसी की बात करूं तो सबसे ज़्यादा लिटरेसी किस स्टेट की है, केरल की, रिमेंबर दैट इज 94%। सबसे लोएस्ट लिटरेसी है बिहार की 61.8% स्टेट के अकॉर्डिंग। यूनियन टेरिटरी के अकॉर्डिंग सबसे ज्यादा लिटरेसी है लक्षद्वीप की 91.8%। सबसे कम किस यूनियन टेरिटरी की लिटरेसी है, that is Dadra Nagar Haveli 76.2%। Okay, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगर मैं आपसे पूछूं india में शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब की बात करूं तो india में कितने परसेंट शेड्यूल कास्ट हैं, अप्रॉक्सीमेटली 16.2%। और शेड्यूल ट्राइब पॉपुलेशन कितनी है, दैट इज 8.2%। तो याद रखिएगा शेड्यूल कास्ट पॉपुलेशन कितनी है, शेड्यूल ट्राइब पॉपुलेशन कितनी है। तो आपसे पूछूं सबसे ज्यादा शेड्यूल कास्ट किस स्टेट में है, तो उसका आंसर है उत्तर प्रदेश। और सबसे ज्यादा शेड्यूल ट्राइब किस स्टेट में है, तो आंसर है मध्य प्रदेश। तो बड़े आसपास के स्टेट हैं यूपी एमपी।
बट यहाँ पर क्वेश्चन कंफ्यूज होते हैं कुछ लोग, कहीं कहीं देखते हैं पंजाब में शेड्यूल कास्ट बहुत ज्यादा है, परसेंटेज के अकॉर्डिंग सबसे ज्यादा पंजाब में है, और कहीं कहीं देखते हैं लक्षद्वीप में शेड्यूल ट्राइब बहुत ज्यादा है, परसेंटेज के अकॉर्डिंग सबसे ज्यादा, अ, शेड्यूल कास्ट लक्षद्वीप में। तो ओवरऑल याद रखिएगा और परसेंटेज के अकॉर्डिंग याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, india में इतने सारे रिलीजन्स मिलते हैं। ओके, अगर मेजर रिलीजन्स की बात करूं, सबसे ज़्यादा रिलीजन अगर देखा जाए 11 census के अकॉर्डिंग, 2011 census के अकॉर्डिंग, तो हिंदुज्म जो है अराउंड 79.8% हिंदुज्म है, लोग हिंदू धर्म के हैं। सेकंड देखा है तो मुस्लिम 14.2%, थर्ड है क्रिश्चियनिटी 2.3%, फोर्थ है सिखिज्म 1.7%, फिर है बुद्धिज्म 0.7%, फिर जैनिज्म दैट इज 0.4%। ओके, तो याद रखिएगा क्रोनोलॉजी में आपको अरेंज करने का आपसे पूछा सकता है, ठीक है। एक एग्जाम में आप बहुत बार क्वेश्चन देखते होंगे, that is year of great divide, हम किस ईयर को कहते हैं, और बहुत लोग आंसर भी लगा देते हैं 1921, जो कि करेक्ट आंसर है। बट ये 1921 को हम ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड क्यों कहते हैं, ये बहुत लोग के दिमाग में होगा क्यों कहते हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए 1921 के पहले अगर आप देखेंगे तो पॉपुलेशन जो थी कभी इंक्रीज होती थी कभी डिक्रीज होती थी, ठीक है। बट 1921 के बाद आप देखेंगे पॉपुलेशन जो है वो कांस्टेंट इंक्रीज हो रही है। तो 1921 इसीलिए हमने क्या बोला ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड, क्योंकि इसके बाद आप पॉपुलेशन देखेंगे कॉन्स्टेंटली क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। So this also very important, पूछा था ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड हम किसे कहते हैं। और जाते जाते एक क्वेश्चन मैं आपको बता के जाऊंगा जो एग्जाम में बहुत बार देख रहा हूं मैं आ रहा है, state of world population report, इस रिपोर्ट को पब्लिश कौन करता है? तो याद रखिए इसका करेक्ट आंसर है United Nation Population Fund, UNPF। ये क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, तो आपको याद रखना है, ठीक है। तो यहां पर मेरा जो टॉपिक था census of india का वो कंप्लीट होता है। बट मैं जाते जाते फिर से बता दूं आपको, मेरे ऐप को डाउनलोड करो यार। लेक्चर देखा आपने कितने प्यार से कितने आसान तरीके से सारे फैक्ट्स मैंने आपके सामने रख दिए हैं, और आप चाह रहे हो सर इस तरह सारी क्लासेस आप पढ़ा दो, तो उसके लिए कुछ नहीं करना है यार, ऐप को डाउनलोड करो, Dewashish क्लासेस ऐप को विजिट करो और तुरंत रिपब्लिक 30 कोड लगाओ, कोर्स ले लो, वहाँ पर प्रॉपर लाइन से क्लासेस सारी अवेलेबल हो जाएंगी, आपको एग्जाम क्रैक करने में वो बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी, ठीक है। ये लेक्चर्स आप देखते रहो, ठीक है, बट आपको प्रॉपर कोर्सेज चाहिए तो ऐप को विजिट करना पड़ेगा। देख सकते हो आप मेरे बहुत सारे कोर्सेज वहाँ पर जो है अवेलेबल हैं। कोर्सेज नहीं देखना है, सिर्फ नोट्स चाहते हो तो देखो नोट्स भी अवेलेबल हैं, Handwritten Notes आपको इस तरह कोरियर के थ्रू आपके घर तक पहुंचा दिए जाएंगे। तो आप चाहते हो तो नोट्स भी ऑर्डर कर सकते हो, नोट्स भी Handwritten Notes हमारे कोरियर के थ्रू आपको मिल जाएंगे। उसके लिए जस्ट आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ और जाकर हमारे वीडियो को देख लो, जहां पर मैं नोट्स का सैंपल भी दिया हुआ है, जैसे मैंने आपको एक सैंपल दिखाया, ठीक है। यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो रिमेंबर, ठीक है, तो आपको यूपीएससी के लिए भी आपको नोट्स की जरूरत पड़ सकती है, क्लासेस की जरूरत पड़ सकती है, किस तरह क्वालिफाई करना है, तो उसके लिए भी आप हमारे एक बार एप्लीकेशन को विजिट करो, वहाँ पर आपको हम अपने सारे क्लासेस डिटेल्स सब कुछ मिलेगा। कोई डाउट के लिए कॉन्टैक्ट करो ना, नंबर भी मैंने मेंशन कर रखा है, कॉन्टैक्ट कर सकते हो आप मुझे। ओके, वीडियो पसंद आया हो, मेहनत पसंद आई हो, आपको समझ में आ रहा हो कि बहुत ही क्रिस्पी मैनर में हमने चीज़ों को बहुत एक, एक क्रिस्पी मैनर में प्रोवाइड किया है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखो। पीडीएफ इसका कुछ लोग पूछ रहे हैं कहाँ है, टेलीग्राम में अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। और हो सके अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को शेयर जरूर करो यार, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुँच सके। Thank you.